हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। फ्रेंड्स, आजकल की लाइफ बहुत ज़्यादा बिजी है और किसी के पास इतना वक्त नहीं है कि वो अपने बॉडी का या अपने फेस का ख्याल रख सके। फ्रेंड्स, बहुत सारे लोगों का चेहरा बहुत डल लगता है, उसमें कोई ताजगी नहीं होती है, कोई चमक नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक ऐसा घरेलू नुस्खा लेकर आ रही हूँ जिसका इस्तेमाल करने के बाद आपका फेस बहुत ही ताजगी महसूस करेगा, बहुत ज़्यादा शाइन करेगा, ब्राइटनेस महसूस करेगा। तो फ्रेंड्स, जो मैं फेस पैक बनाने वाली हूँ उसका नाम है फेस ब्राइटनिंग पैक। फ्रेंड्स, किसी भी तरीके का मास्क या फेस पैक यूज करने से पहले हमें उस जगह की बहुत अच्छे से स्क्रबिंग कर लेनी चाहिए। स्क्रब करने से फ्रेंड्स हमारे जो डेड सेल्स होते हैं, जो ड्राई स्किन होता है और जो गंदगी होती है हमारे स्किन की, वो रिमूव हो जाती है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम टमाटर यूज करेंगे क्योंकि टमाटर बहुत अच्छा ब्लीचिंग एजेंट होता है और टमाटर से हमारे फेस में पिंकिश निखार आता है और बहुत अच्छे तरीके से डेड सेल्स को रिमूव करता है। तो हम टमाटर को दो हिस्सों में कट करेंगे। फ्रेंड्स, अब हम यूज़ करेंगे इसमें बेसन और शुगर। एक खाली बाउल में हम 2 से 3 चम्मच बेसन लेंगे और 2 चम्मच शुगर ऐड करेंगे। इसे मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, अब ये जो मैंने टमाटर यूज़ किया है, कुछ इस तरीके से हमें स्क्रब करना है अपने फेस पे। फ्रेंड्स, टमाटर बहुत ही अच्छा स्क्रबर होता है, वो हमारे डेड स्किन को रिमूव करता है, जो गंदगी होती है हमारे स्किन में उसको रिमूव करता है। तो 10 मिनट हमें सबसे पहले अपने स्किन को स्क्रब करना चाहिए। लगभग 10 मिनट हम इस तरीके से स्क्रब करेंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख रहे हैं कि लगभग 10 मिनट मैंने इसको स्क्रब किया है। अब हम इसे ठंडे पानी से वॉश करेंगे। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने स्क्रब करने के बाद अपना हाथ वॉश कर लिया है और अब हम बनाते हैं फेस ब्राइटनिंग मास्क। फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे पहले हम एक खाली बाउल लेंगे। इसमें इस्तेमाल करेंगे हम किसी भी कंपनी का मॉइस्चराइज़र, क्योंकि मॉइस्चराइज़र बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है और एक ब्राइटनिंग क्रीम की तरह होता है। तो हम 2 चम्मच मॉइस्चराइज़र यूज़ करेंगे। फ्रेंड्स, अब हम इसमें ऐड करेंगे 2 चम्मच गुलाब जल। गुलाब जल हमारे स्किन को ठंडक पहुंचाता है, इसके लिए हम इसमें गुलाब जल यूज़ करेंगे। फ्रेंड्स, अब हम इसमें यूज़ करेंगे लेमन। आप इसमें आधा चम्मच लेमन यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब हम इसमें ऐड करेंगे कॉफ़ी पाउडर। फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि कॉफ़ी हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है, हमारे स्किन का ब्लड सर्कुलेशन सही रखती है और ब्लड सर्कुलेशन अगर सही रहता है तो हमारा फेस अपने आप ही ब्राइट होने लगता है, स्किन टाइट होने लगती है और इसका बहुत अच्छा इफेक्ट पड़ता है। फ्रेंड्स, अब हम इसमें यूज़ करेंगे एलोवेरा जेल।
और फ्रेंड्स, सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट जो चीज़ हम इसमें ऐड करने वाले हैं वो है vitamin E capsule. Vitamin E capsule हमारे स्किन के लिए बहुत अच्छी होती है, हमारे स्किन को टाइट रखता है, ब्राइटनेस देता है। इसमें जो विटामिन ई होता है वो हमारे स्किन के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो फ्रेंड्स, हम 2 विटामिन ई कैप्सूल इसमें ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, अब हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही स्मूथ एक मिक्सचर तैयार हो जाएगा। फ्रेंड्स, अभी हम इसमें एक और चीज़ ऐड करनी है जो है मिल्क पाउडर। हम इसमें लगभग 1 चम्मच मिल्क पाउडर ऐड करेंगे। मिल्क पाउडर भी बहुत ज़रूरी होता है हमारे फेस को ब्राइट करने के लिए, बहुत यूज़फुल होता है ये। आप इसे तब तक फेंटते रहिए, तब तक इसे मिक्स करते रहिए जब तक कि सारी चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से, स्मूथ तरीके से एक दूसरे से मिक्स ना हो जाएं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, सारी चीज़ें अच्छे तरीके से मिक्स हो गई हैं और अब हम इसे इस्तेमाल करेंगे कुछ इस तरीके से। जहाँ पे आपने स्क्रब किया है वहाँ पर आप इसे इस तरीके से अप्लाई करें। ये काफ़ी ठंडक देता है आपको और आपके स्किन को बहुत ज़्यादा ब्राइट करेगा। इंस्टेंट रिजल्ट है इसके फ्रेंड्स, 100% रिजल्ट देता है ये आपको। आपको इसे सिर्फ रेगुलर इस्तेमाल करना है और इसे अप्लाई करके 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देना है। फ्रेंड्स, जब ये सूख जाए तब आप इसे ठंडे पानी से वॉश कर लें और आप तुरंत ही इसका रिजल्ट महसूस करेंगे, आपका स्किन ग्लो होना स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा और आप इस रेमेडी को ज़रूर अपने घर पे ट्राई करेंगे और कमेंट बॉक्स पर मुझे ज़रूर मेंशन करेंगे कि आपको इसका रिजल्ट कैसा मिला। तो फ्रेंड्स, आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।